Hello YouTube family, welcome back to my channel again. ये वीडियो लेके आया हूँ सेकंड पार्ट, जो कि मैंने क्लास वीडियो डाली थी जिसमें मेरी ओला लगभग बंद हो गई थी बारिश में। जैसे कि आप वीडियो में देख रहे हो नॉर्मल मोड में है और ये उठ नहीं रही थी और थोड़ी देर कुछ स्ट्रगल करके कभी चल रही है कभी नहीं चल रही है, कभी फ्री हो रही है, तो ये इशू था। इसके रिगार्डिंग मैंने एक वीडियो डाली थी, इसमें आए मेरे मेरे पास बहुत सारे सजेशन एंड कमेंट्स, तो उन कमेंट्स को एनालाइज करके ही मैंने इसका solution निकाला और उसके रिगार्डिंग ही ये वीडियो है। जैसे कि ये वीडियो है, लोगों ने कमेंट किया जैसे you don't need to remove that glue, there is a coupler of other end, बोला कि वो कपलर निकाल दो, सेंसर निकाल दो। मोस्टली कमेंट्स ये थे कि भैया सेंसर निकाल दो। लोगों ने कमेंट किया आपके जैसा इशू मुझे भी आया है, सेम प्रॉब्लम। एक भाई ने बोला भाई जी आपकी इमरजेंसी में फंस जाएं तो हटाने की जगह नहीं है तो वायर को आराम से खींचिए वो निकल जाएगा। लेकिन मैंने ऐसा कुछ काम नहीं किया। मैं बताता हूँ मैंने आगे क्या किया वीडियो में। और और लोगों ने किया कि सेम प्रॉब्लम है, सेम प्रॉब्लम उनके साथ, यानी इतनी कॉमन इशू है कि बरसात में लोगों के साथ ये इशू आ रहा है जिसमें वो फ्री हो जाता है। और I think पानी जाने से ये इशू है मोस्टली, मतलब निन्यानवे परसेंट पानी जाने से ये इशू है, क्योंकि बिना बरसात में ऐसा मुझे कोई इशू नहीं आया अभी तक और उसके बाद अभी कोई इशू भी नहीं आया। लोगों ने किया भाई उसे अगर ओके, ये भाई हैं जो इनने सबसे बेस्ट कमेंट किया मेरे लिए। आ, भाई ग्लू स्टिक लेकर स्टेशनरी से दस रुपए की आती है, उसको लगा दो। तो मैंने इन्हीं का सजेशन फॉलो किया क्योंकि मेरे जो वायर है, मेरा थोड़ा सा वायर दिख रहा था, तो उन भाई ने कमेंट किया था कि भाई ग्लू स्टिक ले लो दस रुपए का स्टेशनरी से। मैं स्टेशनरी गया और उसको उससे लगा दो। तो इसके लिए मैंने और भी कमेंट्स थे कोई वायर खींचने का, क्योंकि ये टेम्परेरी solution मुझे करना था, मतलब मेरा इशू ही टेम्परेरी था। तो मैंने ये स्टिक ली थी, ग्लू स्टिक, स्टेशनरी दस रुपए की दी मुझको। और बरसात देख रहे हो, ये आज का ही वीडियो, आज दोबारा मैं बरसात में फंस गया था। मैंने बोला दोबारा से ये इशू आए, उसको टेस्ट भी कर लेते हैं और इसको लगा भी लेते हैं। तो ये अपन बरसात में फंसे हुए थे। ये अपनी Ola S one X four kilowatt, और अगर इसमें देखेंगे तो एक थो ये थोड़ा सा गैप है, जो कंपनी फिटेड ग्लू है उसमें ये गैप है, यहाँ पे थोड़ा सा मेटल भी दिखता है, यानी वायर का जो जॉइंट है ना वो दिखता है। मुझे जो लग रहा था और जो मैंने वीडियो में डाला था कि यहाँ पे पानी जाने की वजह से ये इशू आता है, और थोड़ा सा गैप ऊपर भी है, आप ये देखोगे ना थोड़ा सा ये गैप है, I think इसमें भी पानी जाता है, अंदर कुछ मेटल पार्ट्स दिख रहे हैं। Not sure कि किसकी वजह से मेन इशू है। तो मैंने बोला ये तो मुझे चिपकाना ही है। पहले मैं टेप से सोच रहा था, तो अपने सब्सक्राइबर भाई ने बहुत अच्छा कमेंट किया कि ग्लू, तो मेरे दिमाग में भी आया हाँ बिल्कुल सही, ग्लू को लगा लेते हैं। तो ये गैप को भी फिल करने में सोच रहा हूँ टेप से कर लूँगा, क्योंकि ज़्यादा कुछ मैं छेड़छाड़ नहीं करना चाहता, क्योंकि वारंटी में ऐसा कुछ ना हो। और ग्लू टेपिंग तो हम हटा भी सकते हैं और वो अपर अपनी सेफ्टी के लिए है, तो कोई इशू नहीं है। तो मैंने यही ग्लू को क्या किया, इसको मैंने बर्न किया और बर्न करके ये ना रबड़ जैसा या प्लास्टिक जैसा हो जाता है। तो थोड़ा सा स्ट्रगल था क्योंकि ये मेल्ट करके मुझे डर लग रहा था कि वायर को कोई डैमेज ना कर दे, तो बहुत ध्यान से मैंने इसको मेल्ट किया। मेल्ट करने के बाद इसको लगाने के बाद थोड़ा सा ना अनस्ट्रक्चर्ड हो जाता है, यानी कि थोड़ा सुंदर नहीं लगेगा। तो उसको अगर आप तुरंत दबा दोगे ना तो एक स्ट्रक्चर में आ जाएगा। तो यही कि था, थोड़ा सा बरसात हो रही थी तो थोड़ा स्ट्रगल था माचिस को जलाना, लेकिन फाइनली मैंने जला के ये देखो आप, ये मेल्ट हो गया है, थोड़ा सा मेल्ट है, इसको चारों तरफ राउंड कर दिया ताकि थोड़ा सा ये एकदम सील हो जाए। तो ये प्रॉपर सील हो चुका है। और मैंने इसको थोड़ा सा बाद में भी और इसको थोड़ा सा थिक किया और थोड़ा थोड़ा दबा दिया। ऐसा बर्निंग सेंसेशन नहीं था कि कोई आ, मैं हाथ से भी टच कर रहा था, वो बस जब थोड़ा सा मेल्ट हो गया और इसमें अपना जो प्रॉपर चीज़ थी वो सील हो गई जो मैं चाह रहा था। पहले मैं टेपिंग सोच रहा था, टेपिंग मेरे ख्याल से आ, नहीं चलता क्योंकि वो वाटर को लॉक नहीं कर पाता। ये देखो बड़ा चिपचिपा सा लग रहा है, लेकिन ये बिलीव मी ये सूखने के बाद ऐसा हार्ड हो गया है। तो काफ़ी अच्छा इसने सॉल्यूशन दिया है। और इसके बाद जब बरसात में मैं आज फंसा था, इसको मैंने वहीं पे सॉल्व किया। मैंने बोला अभी पहले कर लूँ बरसात में, क्योंकि मुझे जाना था और मैं भींग भी गया था आज। तो उसके बाद ये मैंने इसे टाइट कर दिया, तो ये देख सकते हो लगाने के बाद कुछ ऐसा है। अगर इसको थोड़ा सा गर्म मेटल किसी जैसा हल्का सा चाकू या समथिंग स्पून को हल्का सा मेल्ट गर्म करके इसके ऊपर लगाओगे तो ये थोड़ा सा शेप में आ जाएगा, क्योंकि मेरा प्रॉपर शेप नहीं है, लेकिन ये बहुत हार्ड हो गया था ठंडा होने के बाद। और ठीक है, और इसको निकालूंगा तो ये एज it is निकल जाएगा, तो ऐसा कुछ ऐसा कुछ अंदर से डैमेज नहीं कर रहा है। तो ये मैंने सॉल्यूशन अपनाया इस सॉल्यूशन प्रॉब्लम के रिगार्डिंग, आप भी अपना सकते हो। और ये अपनी कुछ इस तरीके से दिख रही थी बरसात में, काफ़ी खूबसूरत लगती है ओला, और ख़ासकर ये कलर मुझे, क्योंकि बरसात में पड़ के ये और शाइन करता है। तो बाद में मैं बरसात में मैंने काफ़ी चलाया, मैं पूरा आज भीग गया था, बारिश तेज़ थी, लेकिन वो इशू जो मुझे आया था वो नहीं आया luckily. I am not sure ये कितना काम करेगा आगे भी, लेकिन उस दिन जो फर्स्ट टाइम इशू आया था, क्योंकि उस टाइम भी ऐसी बरसात थी, आज भी मैंने खूब ऐसी बरसात में, और इवन एक घंटा बारिश में खड़ी रही थी ये, क्योंकि मैं जिस काम से गया था ये बारिश रुक नहीं रही थी और बारिश में खड़ी रही थी, तो पानी तो खूब गया है, लेकिन मुझे अभी तक ये रुकी नहीं गाड़ी, यानी वो वाला इशू मुझे नहीं दोबारा फेस हुआ। So thanks for watching guys video के लिए, और like share subscribe. Will see you again, thank you, bye bye.